तो भाई आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Survivor Series War Games के मैच कार्ड प्रिडिक्शन की। उससे पहले यार अगर आप लोग चैनल पर इसके मैच को अनाउंस नहीं किया है, बट इसमें जो सबसे पहला मैच हमें लग रहा है जो कि Survivor Series War Games में हो सकता है वो है Seth freaking Rollins versus Bronson Reed का रीमैच। एंड इन दोनों के बीच में हमें ऑलरेडी एक मैच क्राउन जोल में देखने को मिल चुका है, तो अब सर्वाइवर सीरीज में जो इन दोनों के बीच में मैच होगा उसमें एक स्टिपुलेशन जरूर ऐड की जाएगी। दूसरा मैच जो कि हमें Survivor Series War Games में देखने को मिलेगा वो है वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए गुंथर वर्सेस डेमियन प्रीस्ट का मैच। तीसरा मैच जो कि हमें Survivor Series War Games में देखने को मिल सकता है वो है the Viper Randy Orton versus Kevin Owens का मैच। भाई क्राउन जोल में इन दोनों के बीच में मैच होना था, बट मैच शुरू होने से पहले इन दोनों के बीच में ब्रॉल इतनी खतरनाक हो गई कि केविन ओवेंस ने रैंडी ऑर्टन की हालत खराब कर दी। एंड उसके बाद में स्मैकडाउन में आके केविन ओवेंस ने एक बार फिर से रैंडी ऑर्टन का हाल बेहाल कर दिया। तो अब जब रैंडी ऑर्टन वापस आएंगे तो उनको केविन ओवेंस से मैच तो चाहिए होगा, जो कि पॉसिबली सर्वाइवर सीरीज में हमें देखने को मिल सकता है। वहीं जो अगला मैच हमें देखने को मिल सकता है वो वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए Liv Morgan versus Iyo Sky का मैच। एंड इसके भी चांसेस मुझे कम ही लग रहे हैं सर्वाइवर सीरीज में होने के। एंड भाई Survivor Series War Games का जो मेन इवेंट होने वाला है वो है men's war games match, the OG Bloodline versus Bloodline, जिसमें ओजी ब्लड लाइन में Roman Reigns, Usos, Sami Zayn and शायद कोडी रोड्स होने वाले हैं। वहीं दूसरी side Solo Sikoa, Jacob Fatu, Tama Tonga, Tanga Loa and इस टीम का जो फिफ्थ मेंबर है उसको wwe हर बार की तरह शायद Survivor Series War Games में ही रिवील करे। अब वो फिफ्थ मेंबर कौन होगा इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई जाएगी। बाकी आप लोग अपनी राय कमेंट में बता सकते हो कि वो फिफ्थ मेंबर कौन हो सकता है। तो ये भाई पूरा Survivor Series War Games का मैच कार्ड। बाकी वीडियो के अंदर इतना ही। wwe के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।